हलो दोस्तो हमारी यूट्यूब चैनल जेनरे क्रियेशन्स की हल्थ क्यर सीरीज में आपका स्वागत है दोस्तो वाइन के कई सारे ऐसे फायदे हैं जो आपको हैरान कर सकते हैं और ये हम नहीं कह रहें बल्कि कई सारी शोध के द्वारा यहें पता चला है कि अगर आप लिमिट में रेड वाइन का सेवन करते हैं तो वो आपकी सेहत को नुकसान नहीं पहुंचाएगी बल्कि उससे आपको कई सारे फायदे हो सकते हैं जी हाँ दोस्तो तो चलिए बात करते हैं कि रेड वाइन के क्या-क्या फायदे हैं लेकिन दोस्तों, यह जानकारी लेने से पहले, जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हैं, या फिर जो लोग हमारे चैनल पर नहीं हैं, वेह जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, ताकि इस प्रकार की सभी मह पत्व पुन्जानकरियां आप तक समय तक पहुंच सकें। दोस्तों हाल ही में एक शोध में पाया गया कि रेड वाइन आपकी सेहत के लिए अच्छी हो सकती है। उनकी तुलना में रेड वाइन का सेवन करने वालों की आंतों में माइक्रो बायोम की अधिक विविद्दा हैं तो चलिए जानते हैं कि इसके अन्य क्या-क्या फायदे हो सकते हैं। रेड वाइन में आइरन, मेगनीशियम, विटामिन B6 और विटामिन C की भरपूर मात्रा पाय जाती हैं। इसमें कई एक्टिव एंटी ओक्सिडेंट भी होते हैं जो की इम्म्यूनिटी को बढ़ाते हैं। एंटी ओक्सिडेंट से भरपूर होने के कारण रेड वाइन तनाब कम करने और फ्री रेडिकल से बचाने में मदद करती हैं। इससे आपकी तवचा जवान नजर आती हैं। रेड वाइन अंगूर से बनती हैं। ऐसे मीं ये अच्छे कैलिस्ट्रोल को बढ़ा कर आपकी सेहत को स्वस्थे रखती हैं। और साथ ही ये हैं दिल और वजन को भी संतुलित रखती हैं। रेड वाइन का सेवन सौंद्रे के लिहाद से भी अच्छा माना गया है। कई महिलाओं की शिकायत होती है कि उम्र बढ़ने के साथ उनकी तवचा की रंगत खोने लगती हैं। ऐसी स्थिती में रेड वाइन का फेस पैक मददगार सावित हो सकता है। अगर रात को नीद ना आने की समस्या से परेशान हैं तो रेड वाइन आपकी अच्छी दोस्त सावित हो सकती है। हफते में एक बार इसका सेवन करने से अच्छी नीद आने लगती हैं। तो दोस्तों हमें उमीद हैं कि आपको हमारी ये दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी और इससे आप भरपूर फाइदा उठाएंगे तो दोस्तों अगर आपको हमारी ये जानकारी अच्छी लगी है तो जल्दी से हमारे इस वीडियो को लाइक करें, शेर करें और हमें कोमेंट पॉक्स में अपने कोमेंट लिखकर जरूर भेजिएगा, हमें आपके कोमेंट्स का इंतजार रहेगा, मिलते हैं अगली वीडियो में नहीं जानकारी के साथ धन्यवाद